झारखंड में पंचायत सचिवों की नियुक्ति को लेकर हाई कोर्ट ने अंतिम मेरिट लिस्ट जारी करने का आदेश दिया था, मगर इसके बावजूद अभ्यर्थियों को अब तक नियुक्ति पत्र नहीं जारी हुए हैं। कोर्ट के अलावा अभ्यर्थी सड़क से लेकर सोशल मीडिया तक हेमंत सोरेन सरकार को घेर रहे हैं। इसकी प्रक्रिया सितंबर 2019 में पूरी कर ली गई थी, लेकिन 2017 से आज तक चार साल बाद भी अंतिम मेरिट लिस्ट जारी नहीं की गई है। नकली एनकाउंटर झारखंड। मौके पर मिले खून के धब्बे को देखकर यह अनुमान लगाया जा रहा है कि इस मुठभेड़ में कई अन्य नक्सलियों को भी गोली लगी है। हालाँकि, जख्मी नक्सली को उसके साथी अपने साथ ले जाने में सफल रहे। ज़िले के पुलिस अधीक्षक ने मुठभेड़ में एक माओवादी के मारे जाने की पुष्टि की है। इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। झारखंड के बत्तीस हजार छह सौ तेईस सरकारी स्कूलों में शिक्षा व्यवस्था मजबूत करने के कई उपाय किए जा रहे हैं। इसके लिए अध्ययन भी हो रहा है। स्थानीय स्तर पर ग्रामीणों, पंचायत प्रतिनिधियों, सांसद, विधायक, अभिभावक आदि सभी का सहयोग लेने का प्रयास होगा। सरकार का लक्ष्य है कि सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूलों की बराबरी करे। शिक्षा में सुधार के लिए अभिभावकों, शिक्षकों व जनप्रतिनिधियों की इच्छा शक्ति को बढ़ाना होगा। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर जमशेदपुर शहर में पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस व खाद्य पदार्थों की मूल्य वृद्धि के खिलाफ आंदोलन का शंखनाद किया जाएगा। आंदोलन तीन चरणों में किया जाएगा, जिसमें सभी कांग्रेस जनों को शामिल होने का आग्रह कांग्रेस के पूर्वी सिंहभूम जिलाध्यक्ष विजय खां ने किया है। जिला कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष संजय सिंह आज़ाद ने कहा है कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव, कार्यकारी अध्यक्ष केशव महतो कमलेश व स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के निर्देशन में आंदोलन होगा। रांची के झारखंड स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के तत्वावधान में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में 17 से टी बीस क्रिकेट का रोमांच नजर आने वाला है। स्टेडियम में झारखंड के क्रिकेटर एक साथ जमा होंगे। यहां 17 जुलाई से झारखंड पुरुष टी बीस क्रिकेट प्रतियोगिता, Jharkhand men's T twenty cricket का आयोजन किया जाना है, जिसमें छह टीमों को शामिल किया गया है। जेएससीए की ओर से ये टी बीस क्रिकेट प्रतियोगिता का दूसरा सीजन है। 2020 में भी जेएससीए पहला क्रिकेट एसोसिएशन था जिनसे टी बीस क्रिकेट प्रतियोगिता आयोजित की थी।
इस टी बीस क्रिकेट के रोमांच को लोग फन कोड पर सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक लाइव देख सकेंगे। पिछले 24 घंटे में झारखंड के विभिन्न जिलों में अड़सठ नए कोरोना पॉजिटिव मरीज की पहचान की गई। वहीं इकहत्तर लोगों ने कोरोना को मात भी थी। बुधवार को किसी भी संक्रमित मरीज की मौत नहीं हुई। अब 344 एक्टिव केस बचे हैं। झारखंड में अब तक तीन लाख छियालीस हजार चार सौ ग्यारह पॉजिटिव मरीजों की पहचान की जा चुकी है। इनमें से तीन लाख चालीस हजार नौ सौ चौवालीस लोग कोरोना से ठीक हो चुके हैं। अगर आप इस तरह की खबरें सुनना चाहते हैं तो हमें सहयोग करें। कृपया हमारे चैनल झारखंड न्यूज़ को सब्सक्राइब करें। हमें उम्मीद है कि आज हमें 50 सब्सक्राइब मिलेंगे। समर्थन के लिए आप सभी का धन्यवाद।